हलो नमस्कार दोस्तो मेरा नाम परियंक है और स्वागत है आपका मेरे चैनल में आज हम बनाने बाले हैं पालक चिकन अगर आपको पालक पसंद है और चिकन पसंद है तो फिर दोनों का ये कॉम्बिनेशन आपको बहुत जादा पसंद आएगी और बहुत जटपट हैं पालक चिकन तो सबसे पहले गैस पे एक पैन चरहे हैं पैन में डाले हैं सरसो तेल और तेल जब गरम हो जाएगा तो कुछ खारा गरम मसाला डालेंगे जरूर डालिएगा इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है तो दो बड़ी इलाइची चार छोटी इलाइची तोर के डाल लिए थोरे से दाल चिनी के टुकरे डाले हैं और यहां पे छे साथ ब्लैक पेपर और पांच छे लॉंग डाल देंगे ए तो थोरी दिर इसे भून लिजे और अब इसमें हम डाल देंगे प्याज तो तीन मिडियम साइच के प्याज को हम महीं चौप करके डाल लेंगे और अब हमें प्याज को भूनना है फ्राइ करना है अच्छे से तो थोरी दिर हाई फ्लेम पे आप इसे भून लिजे थोरा सा प्याज सॉप्ट हो जाए यहाँ पे अद्रक लेसन का पेस्ट भी हम एड़ कर लेंगे ताकि साथ में ये भी भूना जाए तो इसे भी हमें साथ में भून लेना है प्याज के साथ ही इसे भून लेंगे नमक डाल लेंगे यहीं पे नमक डाल देने से प्याज जल्दी बुना जाता है तो यहीं पे आप टेस्ट के अनुसार नमक डाल दीजे और फिर प्याज को थोड़ी दिर और हम भूनेंगे प्याज को एकदम से ब्राउन नहीं करना पर प्याज थोरा सा सॉप्ट हो जाए तब तक आपको भुनना यहां पर आप देख सकते हैं प्याज अच्छे से सॉप्ट हो गया है तो यहां पर हम टमाटर एड़ करेंगे दो बरे साइज के टमाटर को हम चौप करके डाल लिए है और नमक तो हम पहले से डाले हुए हैं ही बस टमाटर को अच्छे से मिक्स कीजिए प्याज में और थोड़ी देर के लिए कवर कर दीजे कवर कर देने से टमाटर जल्दी पक जाएगा तो हम यहां पर इसे दो तीन मिनट के लिए कवर कर देंगे और यहां पर दो तीन हम डाले हैं कसमेरी लाल मिर्ची पॉडर आधा चमच हल्दी पॉडर और एक चमच धनिया पॉडर और आधा चमच यहां पे यह जीरा का पॉडर है और बस इसे अच्छे से मिक्स करना है हमें और फिर उसके बाद कुछ सेकेंड के लिए इसे भून लेंगे या आप इसे एक म भून लीजिए इसे मिक्स कीजिए पहले इसे अच्छे से मिला लीजीए मसाले में और इसके बाद कवर कर करके 7-8 मिन लिए हम इसे पकाएंगे और गैस का फ्लेम मीडियम और स्लो की बीच रखिएगा मीडियम से कम ही रखिएगा बीच बीच में इसे चलाते रहिएगा चेक करते रहिएगा तो यहाँ पे मिक्स कर लिए हैं हम अच्छे से और कवर कर देते हैं जब तक चिकन हमारा भुना रहा है तब तक यहाँ पे हम पालक लिए हैं साफ करके अच्छे से दो के और अब हम इसे पीस लेंगे तो थोरा सा मोटा मोटा चौप करके पीस लीजे तो यहाँ पे हम पालक को पीस लिए हैं थोरा सा पानी डाल के और अब यहाँ पे चिकन भी नो डेख सकते हैं इसे औरfly drinking gleichगे देख सकते कितना पानी छूटral Alan यंसमें बिल्कुल नहीं डाले है वह नियुक्सर लॉट वह अच्छे से हमारा भुना चुका है अब इसमें हम पालक डाल देंगे तो जो पालक कमा पीसनी सै। यह ओर 0 तो आपको जैसा ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से यहां पर पानी ले लीजिएगा और आधा चमच कसूरी मेथी का पौडर हम डाले हैं क्रस करके कसूरी मेथी को क्रस करके डाल लिए हैं और अब इसे अच्छे से मिक्स करके कवर कर दीजिए और तब तक पकाना है जब तक मिनट लग सकता है आपको यह आप चेक कर लीजिए चिकन जब तक पक न जाए और ग्रेवी एकदम से गारी न हो जाए तब तक आपको पका लेना है और यहां पे ढखके हम इसे 10-12 मिनट के करीब पकाए हैं और आप देख सकते हैं पालक भी पुरी तरह से पक चुका है चि जरूर डालिएगा पालक में हरी मिर्ची बहुत अच्छा लगता है प्लस यहां पे गरम मसाला पाउर डालेंगे एक चम्मच अगर आपको धनिया पता पसंद है तो आप डाल सकते हैं हम नहीं डाले हैं इसे अच्छे से मिक्स कर दीजे और थोरी देर के लिए हम इसे कवर कर लेते हैं एक बार बनाईएगा बहुत ज़्यादा टेस्टी बनके तैयार होता है अगर आपको पालक पसंद है न और चिकन पसंद है तो दोनों को एक साथ ऐसे बना कर देखिएगा पसंद आईगी आपको तो बस यहां पर हम इसे सर्ब कर लिए हैं एक बार बनाईएग तो लाइक कीजे, सेर कीजे, कमेंट कीजे थैंक यू मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी सी रेसिपी के साथ